जमीन आकाश और पानी तीनों ही जगह से इस वक्त चीन ताइवान पर हमले की तियारी कर रहा है ताइवान की राशपती अमेरिका के दोरे पर हैं उधर चीन अपलागतार युदधा भ्यास करके सिधे तौर पर ताइवान को डराने की कोशिश कर रहा है लेकिन एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ये डराने की कोशिश नहीं बलकि ताईवान पर चीन की कबजे की तयारी है दरसल United Sharp Sword नामक तीन दिवस्य सेन अभ्यास के चीन निगोशना की है और चीन की एकारवाई ताइवान की राश्पती साई इंग्वेन और इविस हाउस स्पीकर केविन मैकर्थी की कैलिफोर्निया में हुई मुलाकात के बाद आई है अब को बतादे के साई की अमेर की यात्रा से चीन बौखलाया हुआ है United Sharp स्वार्ड में, ताइवान स्ट्रेट में, ताइवान के उत्तर और दक्षिन में, समुद्र में और ताइवान के पूर्वी हवाई शेतर में पुलिस गश्टी अभ्यास हो रहा है हाला कि अभ्यास का सतीक स्थान क्या है इसकी जानकारी नहीं दी गई है इस बीच ताइवान के रक्षा मंतवाले ने शनिवार को बताया है कि उसने द्वीब के चारो ओर तीन युद्ध पोतों और तेरह चीनी विमानों का पता लगाया है ताइवान पहले भी कई बार चीन की ओर से इस तरह के सैनव भ्यास और खत्रों का सामना कर चुका है ताइपे ने ताइवान स्ट्रेट के उपर 42 चीनी युद्ध विमानों के होने का दावा किया है जिसके बाद इस बात के अशंका बढ़ गई है कि चीन वाकई में कभी भी हमला कर सकता है ताइवान के रक्षा मंतुराले के मताविक सुबा 6 बजे 3 जहाजों और 13 विमानों को ताइवान के आसपर दिखा गया है पियले आर्मी जो है वो लगतार अपने मिसाईल लाउंचर से अभ्यास कर रही है अपने स्यानिकों के साथ वो घिराबंदी की पूरी त्यारी कर रही है इसके बाद अब लोग ये पूछ रहे हैं कि क्या अगर ताइवान पर चीन हमला करता है तो अमेरिका ताइवान का साथ देगा क्योंकि इस बात को लेकर सबसे ज़्यादा चर्चा है कि जब युक्रेन में अमेरिका सीसे तोर पर शामिल नहीं हुआ तो क्या जब चीन ताइवान पर हमला करेगा तो अमेरिका ताइवान का साथ देगा क्या अमेरिका सिर्फ यहां भी ख्याली पुलावी पकाता रहेगा या वाकई में वो ताइवान के मदद के लिए सामने आएगा दूदर रिपोर्ट भारत झालिए कि वो तो कि अजए उना सकता है